बात करेंगे हरित करांती की 1943 में बंगाल में आयकाल में करीब 30 लाख लोग भूंग से मर चुके थे इसका असर देश की आजादी के बात तक पड़ा हाला कि सरकार ने क्रिशी शेत्रों के विस्तार पर ध्यान तो दिया पर चंसंक्या खाद्योत बादन की तुल्ना में बहुत टेजी से बढ़ रही थी इसलिए उपज बढ़ाना पहली प्रात्मिक्ता बन गया था इसी पहल का नतिजा थी हरित क्रांती यानी ग्रीन रेविल्यूशन जो 1967 से 1977 के पीच अफ्तर नित हुई इसके प्रनेता थे डॉक्टर नॉर्मन बोर्लोग और भारत के डॉक्टर MS स्वामी नाथन हरित क्रांती का मकसद भूप संकट को तूर करना ग्रामीड एवं अध्योगिक विकास पर आधारित समगर टिशी को प्रोच साहित करना आधुनी की करन और बुनियाती धाचे का विकास करना टिशी और अध्योगिक ख्रमिकों को रोजगार देना और मजबूत तता बेहतर पत तयार करना था इसके तहट भारती क्रिशी को आधुनीक तौर तरीकों और प्रोध्दुकी की जैसे हाई इल्डिंग वराकी वाले बीच, ट्राक्टर, सीचाई सुविधाओ, कीटनाशकों और उर्वरगों के मारफतिक और ज्योगिक प्रनाली में परिवर्दित किया गया था हरित करांती का फोकस गेहु, चावल, ज्वार, बाजरा और मक्के पर था जिसके उन्नत पीच भारती क्रिशी अनुसंधान परिशद ने तैयार किये थे हाला कि लाग मोटे तौर पर केहु को मिला था 1988-89 में एक सो इत्यस मिलियन टन का अनाज उत्पादत कर भारत दुनिया के सबसे बड़े ग्रिशी उत्पादकों में से एक के रूप में स्थाविर हुआ था खाद्यानों का आयात कम हुआ था आत्म निर्भरता पड़ी थी प्रतिवेक्ति खाद्यान उपलब्दता पड़ी थी किसानों की आये पड़ी थी हरत कांती ने बड़े प्यमाने पर ट्राक्टर, हार्वेस्टर, थ्रशर, कमबाईन, डीजल इंजन, इलेक्टिक मोटर और पपिक्सर जैसी मशीनों की मांग पैदा की थी इसके अलावा राजानिक पुरवर कों, कीट नाशकों और खरपत्वार नाशकों की मांग में भी काफी वृत्धी हुई थी साथ ही ग्रामीर शंबल की मांग में बड़ी वृत्धी हुई थी ये हरित कांती की शानदार काम्यावी थी जिसमें भारत को दुनिया के अग्रणी क्रशी देशों में स्थान दिलाया था और राष्टे खादिय सुरक्षा के लक्षि को सफलता पूर्वक साथा था